नमस्कार दोस्तों, FREE COOKING में आप सभी का स्वागत है। आज हम dessert jar की क्लास में orange choco dessert की रेसिपी आपके साथ शेयर करने आए हैं। Orange choco dessert जिसको आप बहुत कम टाइम में बनाकर तैयार कर सकते हैं। Tasty tasty orange choco dessert jar घर पर कैसे बनाया जाता है, रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम चॉकलेट बेस बनाकर तैयार करेंगे। बेस बनाने के लिए मैं ले रही हूँ homemade chocolate premix. Homemade chocolate premix घर पर कैसे बनाया जाता है इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। यहाँ पर मैं ले रही हूँ डेढ़ सौ ग्राम प्रीमिक्स। कप मेजरमेंट के हिसाब से यह आपका एक कप प्लस दो बड़े चम्मच प्रीमिक्स रहेगा। प्रीमिक्स में डालने के लिए मैं ले रही हूँ एक बड़ा चम्मच और साथ में आधा बड़ा चम्मच मिल्क पाउडर। इन दोनों को मैं आपस में मिक्स कर रही हूँ। मिक्स हो जाने के बाद मैं इसमें डाल रही हूँ एक तिहाई कप और साथ में तीन बड़े चम्मच दूध। दूध आपको यहाँ पर रूम टेम्परेचर पर लेना है। इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ एक चौथाई छोटी चम्मच और साथ साथ एक आठवां छोटी चम्मच cake gel. Cake gel optional में आप इसको स्किप कर सकते हैं। केक जेल से आपका केक बेस और भी ज़्यादा स्पॉन्गी बनकर तैयार होगा। अब मैं इसको दो मिनट तक अच्छी तरीके से बीट करूँगी। बीटर की स्पीड हाई रखनी है। दो मिनट बीट करने के बाद मैं इसमें डाल रही हूँ फ्लेवरलेस सनफ्लावर ऑयल। एक बड़ा चम्मच और साथ साथ आधा बड़ा चम्मच ऑयल लेना है। इसके बाद मैं ले रही हूँ मेल्ट अमूल बटर। अमूल बटर एक बड़ा चम्मच और साथ में आधा बड़ा चम्मच लेना है। मैं इसमें डाल रही हूँ वनीला एसेंस आधी छोटी चम्मच और साथ साथ एक चौथाई छोटी चम्मच वनीला एसेंस की डालनी है। अब मैं इन सबको एक मिनट तक अच्छी तरीके से हाई स्पीड पर बीट करूँगी। एक मिनट बीट करने के बाद चॉकलेट बैटर रेडी हो गया है। मैं ले रही हूँ तेरह बाय नौ इंच की बेकिंग ट्रे। मैंने इस पर लगा दिया है बेकिंग पेपर। बैटर को बेकिंग ट्रे में डालने से पहले आपको अपने ओटीजी को 180 डिग्री टेम्परेचर पर नीचे की ग्रिल ऑन करते हुए पाँच से दस मिनट के लिए प्रीहीट होने के लिए रखना है। चॉकलेट बेस बनाने के लिए मोल्ड आप छोटा बड़ा कैसा भी ले सकते हैं। अब मैं इस बैटर को चारों तरफ एक साथ करते हुए बेकिंग ट्रे पर फैलाऊंगी। प्रीमिक्स से बने बेस से आपका dessert jar कमर्शियल बनकर तैयार होगा। स्पैचुला से चारों तरफ फैलाने के बाद अब मैं पैलेट नाइफ से इसकी टॉप लेयर को एक साथ कर रही हूँ। बैटर के सेट होते ही अब मैं इसको बेक करने के लिए रखूँगी। बड़े साइज के ओटीजी में मैं इसे 180 डिग्री टेम्परेचर पर ऊपर की ग्रिल को बंद, नीचे की ग्रिल ऑन करते हुए पंद्रह से बीस मिनट के लिए इसे बेक करूँगी। छोटे साइज के ओटीजी में आपको इसे 160 डिग्री टेम्परेचर पर बेक करना है। ट्रे को रखना है ओटीजी की सेंटर रैक पर। बेकिंग टाइम कम ज़्यादा हो सकता है। पंद्रह से बीस मिनट के बीच बीच में आपको इसे चेक करना है। हमारा ओटीजी प्रीहीट हो चुका है। अब मैं इसे बेक करने के लिए रख रही हूँ। बेक हो जाने के बाद तब आपको दिखाती हूँ। ये देखिए हमारा चॉकलेट बेस बनकर तैयार हो गया है। मुझे इसे बेक करने में पूरे बीस मिनट का समय लगा है। गरम गरम बेस को ट्रे में से बाहर निकालना है। अगर बेस ट्रे के किनारों पर चिपक रहा है तो पहले उसको चाकू से अलग करना है, तब बेस को ट्रे में से बाहर निकालना है।
अब मैं गरम गरम बेस के ऊपर रख रही हूँ टोवल। टोवल रखने से बेस हमारा पूरी तरीके से सॉफ्ट बना रहेगा। बेस के ठंडा होने तक मैं इसको टोवल से ढक कर रखूँगी। ये देखिए हमारा बेस पूरी तरीके से ठंडा हो गया है। अब मैं इस बेस को उसी ट्रे में वापस रखूँगी। यहाँ पर हमारा चॉकलेट बेस पूरी तरीके से रेडी है dessert jar बनाने के लिए। मैं एक नॉन स्टिक पैन में डाल रही हूँ दो बड़े चम्मच दानेदार चीनी। इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ एक बड़ा चम्मच पानी। मैं ले रही हूँ एक छोटी चम्मच नींबू का रस। गैस को ऑन करते हुए मैं चीनी को पिघलने दूँगी। ये देखिए चीनी पिघल गई है, इसमें एक बॉयल आना शुरू हो गया है। अब मैं गैस की फ्लेम को कर रही हूँ लो। इस सिरप में मैं डाल रही हूँ संतरे की फाँकें। इन संतरे की फाँकों से मैं डिजर्ट की टॉप गार्निशिंग करूँगी। संतरे की फाँकों को शुगर सिरप में कुक करना ऑप्शनल में आप इसको स्किप कर सकते हैं। शुगर सिरप में कुक करने से संतरे की फाँकें खाने में खट्टी मीठी लगेंगी, जो हमारे डिजर्ट को टेस्टी बनाएगी। यहाँ पर मैं शुगर सिरप में संतरे की फाँकों को एक साइड से एक मिनट तक पकाऊँगी। गैस की फ्लेम लो रखनी है। एक मिनट पक जाने के बाद अब मैं इन्हें पलट रही हूँ। दूसरी साइड से मैं इन्हें फिर से एक मिनट पकाऊँगी। दूसरी साइड से एक मिनट पकाने के बाद अब मैं गैस को बंद कर रही हूँ। कुक हो जाने के बाद संतरे की फाँकों को निकालना एक प्लेट में ठंडा करने के लिए। अब मैं इस बचे हुए सिरप में ही ऑरेंज कंपोट बनाकर तैयार करूँगी। कंपोट बनाने के लिए मैं ले रही हूँ एक कप ऑरेंज पल्प। यहाँ पर मैंने संतरे की फाँक के चारों तरफ जो छिलका होता है उस छिलके को हटा करके इसके छोटे छोटे टुकड़े कर दिए थे। मैं ले रही हूँ एक तिहाई कप चीनी। हमारा जो शुगर सिरप बच गया था मैं उसमें ही कंपोट बनाकर तैयार कर रही हूँ, इसलिए मैं एक तिहाई कप में से एक बड़ा चम्मच चीनी का निकाल रही हूँ। अगर आप बिना बचे हुए शुगर सिरप के कंपोट बनाकर तैयार कर रहे हैं तो आपको लेनी है एक तिहाई कप चीनी। खट्टा मीठा फ्लेवर बनाने के लिए मैं इसमें आधा नींबू का रस निचोड़ रही हूँ। मैं इसमें डाल रही हूँ आधा बड़ा चम्मच कॉर्नफ्लोर। गैस को ऑन करते हुए मैं इसे हाई फ्लेम पर कुक करूँगी। जैसे जैसे चीनी गर्म होएगी चीनी पिघलती जाएगी, फिर इसमें एक उबाल आएगा। ये देखिए थोड़ी देर में इसमें एक उबाल आ गया है। अब मैं गैस की फ्लेम को कर रही हूँ लो। लो फ्लेम पर मैं इसे ढक करके एक मिनट के लिए कुक करूँगी। एक मिनट कुक हो जाने के बाद अब मैं इसे चेक कर रही हूँ। अभी हमारा ऑरेंज कंपोट बहुत ज़्यादा लूज है, मैं इसे आधा मिनट के लिए और कुक कर रही हूँ। आधा मिनट कुक हो जाने के बाद अब मैं इसमें आधा बड़ा चम्मच कॉर्नफ्लोर का और डाल रही हूँ। अलग अलग फ्रूट से कंपोट बनाने के लिए जो कॉर्नफ्लोर होता है वह किसी में कम लगता है, किसी में ज़्यादा लगता है। किसी भी फ्रूट्स का पल्प अलग दिखाई दे रहा है और चाशनी अलग दिखाई दे रही है तो उसमें थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर डालना है। कॉर्नफ्लोर के मिक्स हो जाने के बाद मैं इसे आधा मिनट के लिए और कुक कर रही हूँ। ये देखिए ऑरेंज पल्प जो है वह चाशनी में अच्छे तरीके से मिक्स हो गया है। अब मैं गैस को कर रही हूँ बंद। कंपोट की कंसिस्टेंसी जो है वह लूज रखनी है, जैसे जैसे ठंडा होगा ये गाढ़ा होता जाएगा।
इसके खट्टे मीठे फ्लेवर को चेक करने के लिए मैं इसे टेस्ट कर रही हूँ। टेस्ट करने के बाद हमारा जो ऑरेंज कंपोट है वह मार्केट से भी ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार हुआ है। आप अपने ऑरेंज कंपोट का कलर नेचुरल भी रख सकते हैं या फिर आप इसमें कलर भी ऐड कर सकते हैं। हमारा ऑरेंज कंपोट मार्केट जैसा दिखाई दे, इसलिए मैं इसमें डाली हूँ एक ड्रॉप ऑरेंज जेल कलर की। ऑरेंज कलर को करना है मिक्स। कलर ऑप्शनल में आप इसको स्किप कर सकते हैं। कलर को मिक्स करते हुए ऑरेंज कंपोट बनकर तैयार हो गया है। अब मैं इसे एक बाउल में करूँगी ठंडा करने के लिए। मैं ले रही हूँ आधा cup non dairy whipping cream. मैं इसे गाढ़ा होने तक बीट करूँगी। ये देखिए, थोड़ी देर बीट करने से हमारी व्हिपिंग क्रीम डबल हो गई है और गाढ़ी हो गई है। चॉकलेटी क्रीम बनाने के लिए मैं ले रही हूँ एक बड़ा चम्मच मेल्ट डार्क चॉकलेट। यहाँ पर आपकी चॉकलेट पूरी तरीके से रूम टेम्परेचर पर होनी चाहिए। मेल्ट चॉकलेट और व्हिप क्रीम को आपस में मिक्स करना है। चॉकलेट के मिक्स हो जाने के बाद आपको व्हिपिंग क्रीम गाढ़ी लग रही है तो आप इसमें मिला सकते हैं दूध। मौसम के अकॉर्डिंग क्रीम की कंसिस्टेंसी को देखते हुए इसमें दूध मिलाना है। मैं इसमें डाल रही हूँ एक बड़ा चम्मच दूध और इसको मिक्स करूँगी। यहाँ पर आपको दूध ठंडा लेना है। एक बड़ा चम्मच दूध मिलाने के बाद यह मुझे अभी बहुत ज़्यादा गाढ़ी लग रही है, मैं इसमें थोड़ा सा दूध और डालूँगी। एक बड़ा चम्मच दूध और डालते हुए मैं इसको बीट करूँगी। दूध को मिक्स करने के लिए इसे हल्का सा बीट करना है। आपको अपनी क्रीम को स्मूथ करने के लिए मौसम के अकॉर्डिंग दूध कम या ज़्यादा लग सकता है। ये देखिए, आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हो। ये न तो बहुत ज़्यादा लूज है और न ही बहुत ज़्यादा गाढ़ी है। अब मैं अपनी इस चॉकलेट व्हिप क्रीम को करूँगी आइसिंग बैग में फिल। डिजर्ट बनाने के लिए आप गिलास, बाउल, जार कुछ भी ले सकते हैं। यहाँ पर आप बेस को दो तरीके से कट कर सकते हैं। अगर आपके पास जार के साइज के हिसाब से cookies कटर है तो आप केक बेस की कटिंग cookies कटर से कर सकते हैं। cookies कटर से बेस को कट करते हुए मैं इसकी कटिंग को लगाऊंगी जार में। बेस की जो ऊपर की साइड है वह नीचे आनी चाहिए और नीचे की साइड ऊपर रहनी चाहिए। आप इस तरीके से बेस को जार में लगा सकते हैं। अगर आपको बेस की लेयर पतली दिखाई दे रही है तो आप इसे डबल लेयर में कर सकते हैं या फिर आप दूसरे तरीके से भी बेस की कटिंग कर सकते हैं। जिस जार में आप डिजर्ट बना रहे हैं उस जार को लेना है। जार को उल्टा करके रखना है बेस के ऊपर और हल्के हल्के हाथ से प्रेस करना है। हल्के हल्के हाथ से कटिंग करने के बाद यह देखिए बेस की कटिंग हो गई है। अगर आपका बेस जार के अंदर आ जाता है तो चाकू की सहायता से निकाल देना है। आप पूरे बेस को क्रम्बल करके जार में बेस की लेयर दे सकते हैं। ये देखिए जार की शेप में कटा हुआ बेस जार में एकदम फिट आता है। cookies कटर से कट की गई बेस लेयर जार में छोटी रह सकती है। बेस रखने के बाद अब मैं इसके ऊपर चॉकलेटी क्रीम की लेयर दूंगी। पहले मैं चॉकलेट क्रीम को चारों तरफ किनारों किनारों पर लगाऊंगी। किनारों किनारों पर लगाने के बाद अब मैं इसको अंदर से फिल कर रही हूँ। क्रीम की लेयर देने के बाद अब मैं इसके ऊपर ऑरेंज कंपोट की लेयर दूंगी। ऑरेंज कंपोट को भी पहले किनारों किनारों पर लगाना है, बाद में बीच सेंटर से फिल करना है।
ऑरेंज कंपोट को आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ऑरेंज कंपोट की लेयर देने के बाद अब मैं इसके ऊपर फिर से चॉकलेट बेस की लेयर दूंगी। चॉकलेट बेस की दूसरी लेयर देने के लिए मैंने इसी के साइज़ का दूसरा जार लिया है। जार के साइज़ की अब मैं चॉकलेट बेस पर कटिंग कर रही हूँ। आप एक ही जार से पूरे बेस की एक साथ कटिंग कर सकते हैं। आप हमारे चॉकलेट बेस का टेक्सचर देख सकते हैं कितना ज़्यादा जालीदार है। चॉकलेट बेस की दूसरी लेयर को मैं रख रही हूँ ऑरेंज कंपोट के ऊपर। अब मैं इसके ऊपर फिर से चॉकलेट व्हिप क्रीम की लेयर दूंगी। किनारों किनारों पर लगाते हुए अंदर बीच में से फिल करना है। क्रीम की टॉप लेयर को एक सार करने के लिए मैं इस टाइप का नाइफ़ ले रही हूँ। नाइफ़ से करना है इसको एक सार। एक सार करने के लिए आप छोटे साइज़ का स्क्रैपर ले सकते हैं। अब मैं इसके ऊपर फिर से ऑरेंज कंपोट की लेयर दे रही हूँ। ऑरेंज कंपोट डालने के बाद मैं इसके ऊपर डाल रही हूँ dark choco chips. Dark choco chips आप यहाँ पर कम ज़्यादा कितने भी कर सकते हैं। आपको हमारे orange choco dessert jar की रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ इस रेसिपी की वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। डार्क चोको चिप्स की लेयर देने के बाद अब मैं इसके ऊपर रख रही हूँ संतरे की फाँक, जिसको हमने शुगर सिरप में कुक किया था। यहाँ पर हमारा टेस्टी टेस्टी डिजर्ट बनकर तैयार है। इस तरीके से आप घर पर बनाकर तैयार कर सकते हैं tasty tasty orange choco dessert jar, जो बहुत कम समय में बनकर तैयार हो जाता है। ये देखिए हमने अपने orange choco dessert jar की प्लेटिंग कर दी है। dessert jar बनाने के लिए हमने इसमें जितनी भी लेयर दी है वे सब अलग अलग दिखाई दे रही होंगी। इस रेसिपी को पसंद करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। dessert jar की आने वाली अगली न्यू रेसिपी हम आपके साथ जल्द ही शेयर करने वाले हैं। ओके दोस्तों, फिर मिलेंगे। Bye bye.